मेडिकेयर में कई अलग-अलग नामांकन अवधियाँ होती हैं, जब आप किसी योजना के लिए साइन अप कर सकते हैं या आपके वर्तमान कवरेज में बदलाव कर सकते हैं। हर साल खुले नामांकन की अवधि 15 अक्टूबर और 7 दिसंबर के बीच होती है, लेकिन अगर आप मेडिकेयर के लिए नए पात्र हैं या अचानक कुछ हो जाता है तो आपको यह पता लगाने की आवश्यकता हो सकती है कि क्या आपको अभी एक नई योजना मिल सकती है। जब आपके जीवन में कुछ ऐसी घटनाएँ होती हैं जो आपके स्वास्थ्य बीमा कवरेज को प्रभावित करती हैं, तो medicare.gov आपका मार्गदर्शन कर सकता है। यदि आप किसी भिन्न क्षेत्र में जाते हैं या अन्य बीमा कवरेज खो देते हैं, तो आप एक विशेष नामांकन अवधि के लिए अर्हता प्राप्त कर सकते हैं, जो आपको अपने स्वास्थ्य कवरेज में परिवर्तन करने की अनुमति देती है। Medicare.gov आपको यह देखने में मदद करेगा कि क्या आप अभी किसी योजना में शामिल हो सकते हैं। हम साथ में कुछ जाने माने विशेष नामांकन अवधियों की समीक्षा करेंगे। जब आप अपने रहने का स्थान बदलते हैं तो एक विशेष नामांकन अवधि ट्रिगर की जा सकती है। यदि आप एक ऐसे नए पते पर चले गए हैं जो आपकी योजना के सेवा क्षेत्र में नहीं है। आप एक नए पते पर चले गए हैं और आपके पास नए पते पर योजना के नए विकल्प हैं। आप देश से बाहर रहने के बाद यूएस वापस आ गए हैं और आप किसी कुशल नर्सिंग सुविधा जैसे संसाधन में अभी-अभी आए हैं, रह रहे हैं या अभी-अभी उससे बाहर निकले हैं। अपना वर्तमान कवरेज खोना एक भारी प्रक्रिया हो सकती है क्योंकि आपको आमतौर पर एक विशिष्ट समय सीमा के भीतर निर्णायक विकल्प बनाने की आवश्यकता होगी। Medicare.gov आपका मार्गदर्शन कर सकता है जब आप मेडिकेड के लिए योग्य नहीं हैं, अपने नियोक्ता या संघ से कवरेज छोड़ दिया है या आप अनैच्छिक रूप से अन्य दवा कवरेज खो देते हैं जो मेडिकेयर जितना अच्छा दवा कवरेज नहीं है। ऐसी कई स्थितियाँ हैं जो आपके स्वास्थ्य बीमा कवरेज को प्रभावित कर सकती हैं, लेकिन याद रखें कि जब आपके पास विशेष नामांकन अवधि होती है तो आपका मार्गदर्शन करने के लिए सहायता उपलब्ध होती है। एक और विशेष नामांकन अवधि है जब आप एक्स्ट्रा हेल्प प्रोग्राम के लिए अर्हता प्राप्त करते हैं।
एक्स्ट्रा हेल्प एक ऐसा कार्यक्रम है जो सीमित आय और संसाधनों वाले लोगों को प्रीमियम डिडक्टिबल्स और सहबीमा जैसी दवा की लागतों का भुगतान करने में मदद करता है। जब आप एक्स्ट्रा हेल्प प्रोग्राम के लिए अर्हता प्राप्त करते हैं तो आपको प्रिस्क्रिप्शन दवा कवरेज में शामिल होने, स्विच करने या छोड़ने की अनुमति दी जाती है। एक्स्ट्रा हेल्प के अंतर्गत आपकी आय के स्तर के आधार पर आपको प्रिस्क्रिप्शन दवा योजना के प्रीमियम और डिडक्टिबल के लिए कम या कुछ भी भुगतान करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी प्रिस्क्रिप्शन दवा के को-पे भी शून्य या प्रत्येक जेनेरिक दवा के लिए तीन डॉलर सत्तर सेंट या प्रत्येक ब्रांडेड दवा के लिए नौ डॉलर बीस सेंट से अधिक नहीं होंगे। एक्स्ट्रा हेल्प प्रोग्राम के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए एक से अधिक तरीके हैं। यदि आपकी वार्षिक आय उनतीस हज़ार तीन सौ बीस डॉलर, एक विवाहित जोड़े के लिए छब्बीस हज़ार एक सौ तीस डॉलर और संसाधनों में चौदह हज़ार सात सौ नब्बे डॉलर, विवाहित जोड़े के लिए उनतीस हज़ार पाँच सौ बीस तक है तो आप 2021 में अर्हता प्राप्त कर सकते हैं। गिने जाने वाले संसाधनों में शामिल है चेकिंग या बचत खाते में पैसे, स्टॉक और बॉन्ड। जिन संसाधनों की गिनती नहीं है उनमें शामिल है आपका घर, एक मोटर गाड़ी, दफन वाली ज़मीन, एक हज़ार पाँच सौ डॉलर तक दफनाने के खर्च, अगर आपने उस पैसे को अलग रखा है, फर्नीचर और अन्य घरेलू और व्यक्तिगत सामान। यदि आपको निम्नलिखित में से कुछ भी मिलता है तो कुछ लोग स्वचालित रूप से एक्स्ट्रा हेल्प के लिए योग्य हो जाते हैं। पूर्ण Medicare coverage, Medicare saving program से सहायता, सप्लीमेंटल सिक्योरिटी इनकम लाभ। यदि आप स्वचालित रूप से योग्य नहीं हैं तो आप किसी भी समय एक्स्ट्रा हेल्प के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा भले ही आपकी आय और संसाधन एक्स्ट्रा हेल्प के लिए अर्हता प्राप्त करने की सीमा से ऊपर हो, फिर भी आपके पास इस लागत बचत लाभ तक पहुँचने का मार्ग हो सकता है। अपने विकल्पों का पता लगाने के लिए senior health insurance program counsellor से संपर्क करें। यहाँ AgeGuide में हमारे पास senior health insurance program counsellor है जो आपको मेडिकेयर के स्वास्थ्य बीमा विकल्पों को नेविगेट करने में और मेडिकेयर लागतों को बचाने के तरीके खोजने में आपकी सहायता कर सकते हैं। Senior health insurance program Medicare लाभार्थियों और उनकी देखभाल करने वाले के लिए एक मुफ्त राज्यव्यापी स्वास्थ्य बीमा परामर्श सेवा है। सिप काउंसलर से बात करने के लिए आप आठ शून्य शून्य पाँच दो आठ दो शून्य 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 पर AgeGuide में संपर्क कर सकते हैं या स्थानीय सहायता के लिए आपके एजिंग और डिसेबिलिटी रिसोर्स नेटवर्क पार्टनर से संपर्क कर सकते हैं।